मालती और विष्णु का मामला क्या है? दोस्तों, मालती एक गृहिणी थी जो विष्णु के साथ अच्छे से रह रही थी और विष्णु रिक्शा चलाता था। इसी बीच विष्णु ने यूट्यूब पर किसी और के वीडियो देखकर उल्टे पुल्टे वीडियो बनाने चालू कर दिए, जो वायरल नहीं हुए तो उसने मालती का सहारा लेना स्टार्ट कर दिया। मालती मना करती थी और गुस्सा भी करती थी, लेकिन वो गुस्से का और झगड़े का भी वीडियो डाल देता था। धीरे धीरे जब पैसे आने लगे तो मालती भी वीडियो बनाने लगी। दोनों ने घर बनाया, स्टूडियो बनाया और एक बच्चा भी हुआ। विष्णु अपने स्टूडियो में गाने रिकॉर्ड करने लगा। इसी बीच विष्णु में बाइक लिया, जब वो खराब हुआ तो उसे दिखाने के लिए मैकेनिक के पास ले गया, जहां उसे मिला अर्जुन नाम का शख्स। उसने कहा कि मैं आपकी वीडियो देखता हूं, आपके साथ काम करना चाहता हूं। विष्णु ने उसको काम दिया और वो विष्णु के घर आता था और मालती को बहन बना लिया। मालती भी उसे भाई मानती थी। बीच बीच में विष्णु और मालती की लड़ाइयां होती थीं और विष्णु मालती को पिटाई कर देता था, तो अर्जुन को यह अच्छा नहीं लगता था, तो मालती अर्जुन के करीब आ गई। जब विष्णु को यह पता लगा तो उसने अपने दोस्त राहुल को कॉल रिकॉर्डिंग के लिए लगा दिया कि मालती और अर्जुन के बीच में क्या चला रहा है। उससे उसको पता चला कि उसे ऊपर पहुंचाने की साजिश हो रही है, तो विष्णु डर गया और मालती और अर्जुन को बुलाकर रात में दोनों की शादी कर दी और दोनों को बाहर भेज दिया। अब मीडिया मालती और विष्णु के पीछे पड़ गई कि कोई आदमी अपनी बीवी की दूसरी शादी कैसे कर सकता है। इससे विष्णु भी परेशान हो गया और मालती भी। अर्जुन से पूछा गया तो अर्जुन ने कहा कि उस रात मैं मालती को घर लेके नहीं गया, उसको उसकी बहन के पास छोड़कर मैं आ गया। उसके बाद विष्णु मालती के खिलाफ उल्टा पुल्टा वीडियो बनाने लगा और एक दिन अपने बच्चे को मालती से वापस ले आया। उधर मालती भी रोती रही और भोजी के पास भी गई विष्णु के खिलाफ थाने में कि मुझे विष्णु बदनाम कर रहा है। एक दिन बोली कि मैं विष्णु के पास जा रही हूं और जिस दिन गई उस रात को उसकी अर्जुन से बात हुई थी और अर्जुन का भी वीडियो आया था। दोनों इस दुनिया से जाने की बात कर रहे थे और मालती हम सबको पता ही है अब नहीं है, बस है तो युवराज मालती का बेटा।